हेलो एवरीवन, आज लाई हूँ आपके लिए Healthy lunch thali recipe. इस थाली को मैं बनाऊँगी उत्तराखंड में जिस तरीक़ा से कापली बनाई जाती है या बहुत सारी जगह पर इसे काप भी कहते हैं तो हम बिल्कुल वैसे ही गाँव के तौर तरीके से ही आज मैं इस थाली को बनाना आपको बताऊँगी। यहाँ पर लिया है मैंने मुट्ठी जितनी चौलाई, एक गड्डी पालक, हरी सब्ज़ी को पानी से साफ़ करके धो लें। मैंने यहाँ पर हरी सब्ज़ी को पहले से ही धो के रखा हुआ था। अब हम हरी सब्ज़ी को मोटा मोटा यहाँ पर काट लेंगे। हरी सब्ज़ी को मैंने यहाँ पर काट लिया है। अब एक बर्तन में पानी गर्म करें, जिस बर्तन में आपको हरी सब्ज़ी उबालनी हो। कटी हुई हरी सब्ज़ी को हम अब पानी में डालेंगे। करछी को हरी सब्ज़ी से थोड़ा अलट पलट कर लें। अब हरी सब्ज़ी को पानी में एक दो उबाल आने तक सब्ज़ी को पका लेंगे। हरी सब्ज़ी को यहाँ पर चेक कर लेते हैं, हरी सब्ज़ी बनी है या नहीं। तो हमें हरी सब्ज़ी को यहाँ पर ज़्यादा नहीं उबालना है, बस एक दो उबाल लगा के ही बना लेना है। तो हरी सब्ज़ी हमारी यहाँ पर बनकर तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। सब्ज़ी को मैंने यहाँ पर प्लेट में निकाल दिया है। जिस पानी में हमने हरी सब्ज़ी बनाई थी उस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। अब बनाते हैं कापली के लिए कुछ मसाले। तवा को हम गरम करेंगे। दो चम्मच साबुत धनिया, दो सूखी लाल मिर्ची, आधी चम्मच जीरा। इन मसालों को तवा पर हल्का सा हम रोस्ट कर लेंगे। जीरा यहाँ पर चटक रहा है तो हम अब इन मसालों को एक प्लेट में निकाल देते हैं। हरी सब्ज़ी यहाँ पर ठंडी हो गई है। कापली बनाने के लिए मैं आज मिक्सी का यूज़ नहीं करूँगी। आज मैं सिलवट्टे पर ही कापली बनाकर तैयार करूँगी। पहाड़ों में हरी सब्ज़ी का काप इसी तरीक़ा से ही बनाकर तैयार करते हैं तो खाने में बहुत टेस्टी लगती है। कुछ पालक को मैंने पीस कर यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब हम सारी पालक को पीस कर ऐसे ही तैयार कर लेंगे। मुट्ठी जितने चावल मैंने यहाँ पर सात आठ घंटे के लिए भिगोने के लिए रखे हुए थे। चावल यहाँ पर अच्छे से भिगे हुए हैं। अब चावलों का पानी निकाल दें और चावलों को पीसकर पेस्ट बना लें। चावलों को पीसकर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब चावलों को एक कटोरी में निकाल लें। अब पीसते हैं हम मसाले। रोस्ट करे हुए मसालों को सिलवट्टे पर डालें। सात आठ कली लहसुन की, एक टुकड़ा अदरक का, इसको भी मसालों के साथ हम पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मसालों को पीसकर पेस्ट तैयार कर लें। मसालों को पीसकर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब मसालों को एक कटोरी में निकालें।
कढ़ाई में तेल गरम करें। दो सूखी लाल मिर्च को डालकर हम मिर्ची को क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। मिर्ची यहाँ पर भूनकर हमने तैयार कर ली है। अब इसको एक कटोरी में निकाल लेते हैं। एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ तेल में डालें। प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक प्याज को भून लें। अब हम डालेंगे एक बड़ा बारीक कटा हुआ टमाटर। स्वाद अनुसार नमक डालें। टमाटर नमक को अच्छे से मिक्स कर लें। अब डालेंगे हम इसमें तैयार किया हुआ मसाला, आधी स्पून हल्दी पाउडर। थोड़ा मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधी कटोरी पानी। पानी डालने के बाद हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम मसालों को तेल छोड़ने तक मसालों को पका लेंगे। मसाले यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं। अब डालेंगे इसमें पीसी हुई हरी साग। हरी साग को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हम उसी को यूज़ करेंगे जिसमें हमने हरी सब्ज़ी उबाली थी। पानी हम उतना ही डालेंगे जितनी हमको हरी साग पतली या गाढ़ी रखनी हो। अब इसमें डालेंगे हम पीसे हुए चावल। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हरी साग को 20-25 मिनट ढक कर पका लें। जब तक हरी साग में जो चावल पेस्ट डाला था अच्छे से पक ना जाए और हरी साग बनकर गाढ़ी ना हो जाए, तब तक हम इसको पका लेंगे। तो यहाँ पर हरी साग कापली हमारी बनकर तैयार है। तो अब बनाते हैं हम चावल। दो कटोरी चावलों को मैंने साफ करके एक प्रेशर में डाल दिया है। चावल आप कम ज़्यादा अपनी इच्छा अनुसार बनाएँ। चावलों में मैंने तीन गिलास जितना पानी रखकर चावलों को एक दो सीटी आने तक पका लेना है। जब तक चावल बनते हैं तब तक हम रायता बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने खीरा। खीरा को कद्दूकस कर लें। इस तरह के खीरे पहाड़ों में पाए जाते हैं। यह खीरा बाहर से तो दिखने में बहुत ही बड़े होते हैं, लेकिन अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। खीरा को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब खीरा में फ्रेश ताज़ी दही डालें। आधी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर डालें। दो कटी हुई हरी मिर्च डालें। स्वाद अनुसार नमक डालें। फिर सभी चीज़ों को अच्छे से दही के साथ मिक्स कर लें। रायता बनाकर भी हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है। चावल में भी यहाँ पर एक दो सीटी आ गई है और चावल भी बनाकर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। तैयार किए हुए गर्मा गर्म चावल थाली में रखें। तैयार किया हुआ हरी कापली रखें। तैयार किया हुआ रायता रखें। भुनी हुई मिर्च रखें। थोड़ा सलाद रखकर गर्मा गर्म थाली को सर्व करें। आज की रेसिपी में मैंने उत्तराखंड की लंच थाली और सिंपल थाली बनाकर तैयार की है। आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ।